रतलाम झाबुआ लोकसभा के बीजेपी का उम्मीदवार बनने के बाद अलीराजपुर जिला पंचायत के अध्यक्ष अनीता नागर सिंह चौहान आज पूरे तामझाम के साथ और वरिष्ठ नेताओं के साथ झाबुआ जिले के दौरे पर निकली। राणापुर से उनका स्वागत शुरू हुआ और पेटलावद तक लगातार बीजेपी के कार्यकर्ता उनका स्वागत करते रहे। इस दौरान अनीता नागर सिंह चौहान और नागर सिंह चौहान ने बीजेपी के तमाम बड़े नेताओं का भी आशीर्वाद लिया। बीजेपी की रतलाम झाबुआ अलीराजपुर लोकसभा की उम्मीदवार घोषित होने के बाद अनीता नागर सिंह चौहान का काफिला आज झाबुआ जिले पहुंचा। उनके साथ उनके पति वन मंत्री नागर सिंह चौहान, रतलाम लोकसभा के संयोजक किशोर शाह समेत तमाम पदाधिकारी और बीजेपी के बड़े नेता मौजूद थे। उनका काफिला राणापुर पहुंचा। यहां उन्होंने सबसे पहले बीजेपी के पूर्व जिलाध्यक्ष रहे मनोहर सेठिया से मिलकर आशीर्वाद लिया। उसके बाद राणापुर में ही उन्होंने बीजेपी नेता ललित बदवार के घर पर पहुंचकर कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात की, आम लोगों के साथ संवाद किया। यहां पर उनका स्वागत भी किया गया। इसके बाद इनका काफिला सीधा झाबुआ पहुंचा और झाबुआ पहुंचकर अनीता नागर सिंह चौहान और नागर सिंह चौहान ने टंटिया मामा भील की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया, उनका आशीर्वाद लिया और यहाँ उन्होंने मीडिया से बातचीत की। मीडिया से बातचीत में उन्होंने क्या दावा किया वो सुनिए।
चुनौती तो नहीं, लेकिन हाँ, एक ज़िले का प्रतिनिधित्व करती थी मैं, एक ज़िले में काम करती थी छोटी सी कार्यकर्ता होने के नाते। पर अब चूँकि उम्मीदवार बनाया है तो तीन जिलों को देखना पड़ेगा, लेकिन इतनी सारी भीड़ को देख के मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे लिए कोई चुनौती नहीं।
तो टंटिया मामा भील की प्रतिमा पर माल्यार्पण और मीडिया से बात करने के बाद ये पूरा काफिला राजगढ़ नाका पहुंचा और यहाँ पर पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया। कार्यकर्ताओं ने उत्साह के साथ जमकर नारेबाजी की। हालांकि इसके पहले बीजेपी दफ्तर में भी कार्यकर्ताओं के साथ नागर सिंह चौहान और अनीता नागर सिंह ने संवाद किया। उसके बाद यहाँ पे पंडित दीनदयाल की प्रतिमा पर पहुंचे थे। पंडित दीनदयाल की प्रतिमा के बाद अगला काफिला जिस पर सभी की निगाह थी वो पहुंचा सांसद गुमान सिंह डामोर के निवास पर। यहाँ पहले से स्वागत के लिए वो तैयार थे और जैसे ही काफिला पहुंचा, तस्वीरें देखिए। सबसे पहले गुमान सिंह डामोर ने अपनी धर्मपत्नी के साथ मिलकर अनीता नागर सिंह चौहान का तिलक लगाकर स्वागत किया और अनीता नागर सिंह चौहान के साथ साथ नागर सिंह चौहान ने भी गुमान सिंह डामोर के पैर छुए और उनका आशीर्वाद लेकर सहयोग मांगा। बाद में उनको सभी को अंदर ले जाया गया और यहाँ पर गुमान सिंह डामोर परिवार की ओर से मिठाई खिलाकर स्वागत किया गया, शुभकामनाएं दी गई। ये वही तस्वीरें हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं। ये सबसे अहम तस्वीरें हैं क्योंकि गुमान सिंह डामोर का टिकट काटा गया है। हालांकि उनका दावा है कि टिकट कटा नहीं है बल्कि पार्टी की नीति के चलते ये शिफ्ट किया गया है।
यहाँ पर मीडिया से बातचीत में अनिता नागर सिंह चौहान को आशीर्वाद देने के बाद सांसद गुमान सिंह डामोर ने क्या कहा वो सुनिए।
पार। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री परम आदरणीय मोदी जी ने भारतीय जनता पार्टी के समस्त कार्यकर्ताओं के सामने लोकसभा चुनाव 2024 में 400 पार का लक्ष्य रखा है और मुझे पूरा विश्वास है कि हम मोदी जी के संकल्प को पूरा करने के लिए जी जान लगा देंगे और 400 पार का लक्ष्य पूरा करेंगे।
बीजेपी अपनी रणनीति के तहत कांग्रेस को या विपक्षियों को चौंकाती आई है। बीजेपी ने एक सौ पंचानवे उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी और कल रात को नाम का ऐलान होते ही आज अनिता नागर सिंह और नागर सिंह चौहान के साथ बीजेपी एक्टिव मोड में आ गई और झाबुआ जिले का दौरा शुरू कर दिया। रतलाम से भी कई कांग्रेस, कई बीजेपी कार्यकर्ता पेटलावद पहुंचे और यहां उन्होंने अनिता नागर सिंह चौहान का स्वागत किया। अब इंतजार है कांग्रेस की सूची का कि कांग्रेस कब ऐलान करती है और रतलाम झाबुआ अलीराजपुर लोकसभा से कौन अनिता नागर सिंह चौहान को चुनौती देने के लिए सामने आता है, किसके नाम का अनाउंस होता है। फिलहाल इस ग्राउंड रिपोर्ट में इतना ही। आप क्या सोचते हैं इस संभावित लड़ाई के बारे में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं या पहली बार हैं या बार-बार आते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा।